भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय जय श्री राधे, हर हर महादेव। 10 सितंबर से पितृपक्ष शुरू हो रहा है। पितृपक्ष में आप पितरों को भोजन कराने के लिए ब्राह्मण भोज कराते होंगे या फिर आप ब्राह्मणों को सोलह श्राद्धों में भोज कराते होंगे। ब्राह्मणों को भोज कराने में सब्जी खाना भी बनाया जाता है, पर ब्राह्मणों के भोज कराने में दो वस्तुओं को नहीं बनाया जाता। उसमें सबसे पहले स्थान पर आती है पत्ता गोभी या बंद गोभी। इसको पितृपक्ष में ब्राह्मणों के भोज में नहीं बनाया जाता। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। यदि आप ब्राह्मण भोज करा रहे हैं तो आपको पत्ता गोभी नहीं बनानी। दूसरा है कद्दू, जिसे <clears throat> कद्दू और आपके वहाँ पे शायद कुछ और नाम से जानते होंगे। जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कद्दू को भी ब्राह्मण भोज में नहीं बनाया जाता। यदि आप पितृपक्ष में ब्राह्मणों को भोजन करा रहे हैं तो उसमें कद्दू की सब्जी ना बनाएं। पर तीन विशेष ऐसी सब्जियां हैं जिनको आपको ब्राह्मण भोज में बनाना ज़रूरी है, क्योंकि उनके ब्राह्मणों द्वारा उनको खाने से आपके पितरों को, पितरों का पेट भरता है। सबसे पहले नंबर पर है खीर। यदि आप ब्राह्मण भोज बना रहे हैं तो आपको खीर बनाना ज़रूरी है, ज़रूरी है या फिर आप खीर बनाना ही बन, आपको खीर बनानी ही चाहिए। खीर <clears throat> सबसे पहले नंबर पर तो हो गई खीर। उसके बाद आपको तोरई या गिल, इसकी सब्जी भी ज़रूर बनानी चाहिए। तोरई या गिल की सब्जी भी बनानी चाहिए। यह भी पितृपक्ष में बनाई जाती है, ब्राह्मण भोज में बनाई जाती है। तीसरे नंबर पर है उड़द की दाल की बड़े, उड़द की दाल की मरती, उड़द की दाल की सब्जी, उड़द की दाल के पकौड़े। जो भी आपको उचित लगे आप उड़द की दाल से उस वस्तु को बना सकते हैं। खीर, उड़द की दाल और तोरई या गिल, जब ब्राह्मण इन तीनों को खाते हैं तो इन तीनों के खाने से किस किस को क्या लाभ होता है वह हम आपको बता रहे हैं। जब ब्राह्मण खीर खाते हैं तो खीर खाने से खीर का भोग आपके पितरों को प्राप्त होता है। जब ब्राह्मण <coughs> क्षमा कीजिएगा तोरई को खाते हैं, तोरई या गिल को खाते हैं तो आपके आहूतों को उसका भोग प्राप्त होता है। और जब ब्राह्मण उड़द की दाल की बनी हुई कोई भी वस्तु या इमरती या भजिया खाते हैं तो प्रेतों को उसका भोग प्राप्त होता है। इस प्रकार आपके घर के जितने भी पितृ है, आहूत है या कोई प्रेत योनि, प्रेत योनि में भी हो, उसको भी इन ब्राह्मण भोज करने से उनका भोग प्राप्त होता है। और वह यदि प्रेत योनि से हैं तो प्रेत योनि में भी छूट जाते हैं। तो इन तीन वस्तुओं को अवश्य बनाएं, खीर, तोरई की सब्जी या उड़द की दाल की कोई भी वस्तु। और कृपया करके दो वस्तुएं जिसमें पत्ता गोभी और कद्दू को नहीं बनाएं पितृपक्ष में। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।